स्टूडेंट्स, आज हमारा टॉपिक है Clinical Thermometer. इससे पहले आपने पिछले लेक्चर्स में Thermometer के बारे में स्टडी किया होगा कि हमारे पास Thermometer एक ऐसी डिवाइस है जो कि हम यूज्ड होती है, use to measure the temperature, यानी कि टेम्परेचर को मेजर करने के लिए जो हमारे पास डिवाइस यूज होती है हम उसको कहते हैं कि ये यूज्ड फॉर मेजरिंग, यहाँ मैं लिख भी देती हूँ, use for measuring, use for measuring the temperature, measuring temperature, ठीक है। अब अगर हम देखें तो हमारे पास क्लिनिक में जो हमारे डॉक्टर्स होते हैं, नर्सेज होती हैं, वो बेसिकली जो टेम्परेचर मेजर करने के लिए, यानी कि पेशेंट का टेम्परेचर मेजर करने के लिए बॉडी का, वो जो डिवाइस यूज़ करती हैं वो Thermometer कहलाता है। और उसको अगर जब जो मोर स्पेसिफिकली जब हम जो क्लिनिक्स में यूज़ होते हैं Thermometer, उन्हें हम Clinical Thermometer कहते हैं। अब इसकी थोड़ी कंस्ट्रक्शन देख लेते हैं कि ये Clinical Thermometer होते किस तरह के हैं। जिस तरह कि इस फिगर में मैंने शो करने की कोशिश की है कि हमारे पास जो Clinical Thermometer है उनकी कंस्ट्रक्शन में जो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है वो हमारे पास कैपिलरी ट्यूब है। कैपिलरी ट्यूब जो है ये बहुत ही स्मॉल, बहुत ही मतलब बारीक सी जो है एक ट्यूब होती है जिसके अंदर mercury फिल की जाती है। और mercury की ये प्रॉपर्टी है कि उसके अंदर जो है वो हाई कोफिशिएंट ऑफ एक्सपेंशन होता है, यानी कि वो बहुत जब जैसी उसे हीट कहीं से मिलती है तो वो जो है वो जो है फ़ौरन से एक्सपैंड कर जाती है, यानी कि उसके वॉल्यूम में कुछ ना कुछ इंक्रीज हो जाता है। और इसमें ये देखते हैं कि कि जो इसमें आ, हमारे पास एक तो बल्ब होता है जिसे हमने यहाँ शो किया, एक बल्ब होता है और उसके अंदर mercury फील्ड होती है, उसके बाद एक कंस्ट्रक्शन होती है। कंस्ट्रक्शन का जो वर्ड है वो कॉन्स्ट्रेन से निकला है, यानी कि रुकावट को हम कहते हैं। और ये एक रुकावट होती है इस कैपिलरी ट्यूब में। और उसके बाद जो है हमारे पास ये, क्योंकि mercury का हमें पता है कि रेड कलर, रेड कलर होता है उसका, और वो जो है इस ट्यूब में बहुत ज़्यादा विजिबल होती है। जैसे ही वो एक्सपैंड होती है, अगर उसको हीट मिले कहीं से, तो जहाँ तक वो रुकती है जाके तो वो हमें बता देता है कि अच्छा इस बॉडी का जो है वो इतना टेम्परेचर है, और उससे हम जो है वो आसानी से स्केल के ज़रिए जो है वो मेजर कर लेते हैं। अब यूजुअली जो Clinical Thermometer होते हैं उनमें एक साइड पे जो है वो सेंटीग्रेड में और दूसरे साइड पे फ़ॉरेनहाइट में जो है वो टेम्परेचर की स्केलिंग हुई होती है। अगर हम देखें तो हमारे पास थर्टी सिक्स, अगर मैं यहाँ लिखूँ, हमारे पास यूजुअली जो है वो thirty six point five degree centigrade से लेके जो है थर्टी, थर्टी एट डिग्री सेंटीग्रेड जो है वो नॉर्मल टेम्परेचर कंसिडर किया जाता है, जिसे हम कहते हैं एवरेज टेम्परेचर है। ये हमारे पास जो है ये नॉर्मल टेम्परेचर है। लेकिन अगर इससे ज़्यादा जो है किसी बॉडी का टेम्परेचर हो जाए, जिसमें यूजुअली जो है हम कहते हैं कि हम बहुत ज़्यादा ठंड लग रही होती है पेशेंट को, तो उस उन टेम्परेचर्स को हम कहते हैं कि ये हाइपोथर्मिया है। और अगर इससे ज़्यादा हो जाए टेम्परेचर, जिसे हम कहते हैं कि अगर थर्टी नाइन और अगर फ़ॉरेनहाइट में देखें तो एक सौ चार, एक सौ पाँच का जैसे बुखार भी कहते हैं, वो अगर हो जाए जिसमें बॉडी बहुत ज़्यादा गर्म हो जाती है तो वो ख़तरनाक भी हो सकता है और जो है वो डेथ के जो खर्चात हैं वो बढ़ जाते हैं। तो ये जो है, और इसको हम कहते हैं कि ये हाइपरथर्मिया है। अब अब स्टूडेंट्स हम देखते हैं कि ये बेसिकली वर्क कैसे करता है Clinical Thermometer. अगर हम इसको देखें तो सबसे पहले जो यूजुअली जो एक मिनट के लिए जो है ये Thermometer जो है वो पेशेंट की बॉडी में रखा जाता है। यूजुअली इसको ज़बान के नीचे भी रख देते हैं या फिर कभी-कभी जो हमारा आर्म पिट होता है यानी कि अंडर आर्म्स जो होते हैं वहाँ भी जो है ये Thermometer रखा जाता है to measure the body temperature. और उसमें क्या होता है, जैसे ही हमारी बॉडी की हीट जो है वो ट्रांसफ़र होती है मरकरी तक, यानी कि मरकरी जो लिक्विड है हमारे पास वो कुछ हीट जो है वो कंडक्ट करते हैं अपने अंदर, तो उसके ज़रिए क्या होता है कि जैसे ही वो उसमें कंडक्शन का प्रोसेस होता है, क्योंकि कंडक्शन हमें पता है कि जैसे ही कोई दो बॉडीज इन कांटेक्ट आती हैं तो हीट ट्रांसफ़र होती है। तो जब हीट ट्रांसफ़र होती है तो हमें पता है कि मरकरी जो है उसका हमारे पास हाई हाई कोफिशिएंट होता है, हाई कोफिशिएंट ऑफ एक्सपेंशन होता है। यहाँ मैं लिख देती हूँ coefficient, high coefficient of expansion होता है इसका। तो उसके ज़रिए क्या करता है कि ये बहुत जल्दी जो है एक्सपैंड हो जाता है और जैसे ही वो एक्सपैंड होता है तो अपना लेवल जो है वो इस ट्यूब में इंक्रीज करता जाता है। फिर एक ख़ास लेवल तक उसकी रीडिंग जाती है जिसको हम मेजर कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ 37 तक रीडिंग गई है जैसे कि आपको नज़र आ रहा है, और ये विजिबल होती है हमारी इसमें, और ये कंस्ट्रक्शन को पास करते हुए जाती है यानी कि रुकावट को पास करते हुए इस पॉइंट तक पहुंचती है। और जैसे ही हम उसको एक मिनट के बाद पेशेंट की बॉडी से निकालते हैं तो हमें ये टेम्परेचर में नजर जाता है। और जब हमने इसको वापस इसकी ओरिजिनल जगह पे लेके जाना होता है तो हम एक हैंड का जग देते हैं उसको, जैसे आपने देखा होगा कि डॉक्टर्स जो हैं वो उसको एक झटका देते हैं Thermometer को और वो अपनी ओरिजिनल जगह पे चला जाता है और फिर वो दोबारा रीयूज़ हो सकता है अगले पेशेंट का टेम्परेचर मेजर करने के लिए। तो स्टूडेंट्स आज हमने पढ़ा कि Clinical Thermometer क्या होता है और उसको हम कैसे यूज़ करते हैं, मतलब कि डॉक्टर्स या फिर घरों में भी यूज़ होता है, लेकिन बेसिकली इसका पर्पस ये होता है कि ये ह्यूमन बॉडी का टेम्परेचर मेजर करने के लिए काम आता है।